बना सकते हो पूरे परिवार के लिए एक कप आटे से नाश्ता। आप लोगों के लिए लाई हूँ एक नया नाश्ता जिसे मैं एक कप आटे से बनाऊँगी। इस नाश्ते में आपको समोसा, कचौरी, पकौड़ी सबका स्वाद मिलेगा। तो देखिए हम इसे बनाएँगे एक कप आटे से। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर एक कप आटा ले लिया है। देख सकते हो आप यहाँ पर मैंने एक कप आटा लिया है, आटा गेहूँ का है मेरा। यहाँ पर मैदा या मैंने बेसन को इस्तेमाल नहीं किया है। अब मैं इसमें ऐड कर लूँगी ये छोटा एक कप यहाँ पर मैंने सूजी का लिया है। तो देखिए हम इसे सूजी को भी इसमें ऐड करेंगे। सूजी आपको यहाँ पर बहुत कम लेना है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे धनिया पत्ता। देख सकते हो आप, मैंने यहाँ पर धनिया पत्ता ऐड किया है जिसे मैंने कट कर लिया था। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं पिसा हुआ धनिया जो हमने थोड़ा मोटा पीसा है यहाँ पर। अब हम इसमें ऐड करेंगे यहाँ पर भुना हुआ जीरा पाउडर। तो देखिए इसे भी इसमें ऐड कर देंगे। अब हमें यहाँ पर यहाँ पर रखना है। देख सकते हो एक छोटा कप हमने यहाँ पर लिया है, बहुत ही छोटा ऑयल का। ऑयल यहाँ पर आप कोई भी ले सकते हो, चाहे तो आप यहाँ पर देसी घी भी ले सकते हो। तो देखिए अब मैं इसमें डाल लूँगी नमक स्वाद अनुसार, जैसा आपको पसंद हो। अब देखिए हम यहाँ पर डालते हैं लाल मिर्ची पाउडर। अब थोड़ा सा हम इसमें कश्मीरी मिर्च पाउडर डालेंगे। तो देखिए अब मैंने इसे हाथ से मिक्स कर लेना है। आपको इस तरह से इसे हाथ से मिक्स कर देना है सभी को। देखना है यहाँ पर इस तरह से आपको मिक्स करते हुए इसे छोड़ देना है। अब हम इसमें करेंगे पानी ऐड। तो देखिए फ्रेंड्स, उससे पहले मैं यहाँ पर दो चम्मच सूखा आटा निकाल लूँगी। तो देखिए अब हम इसमें ऐड करेंगे यहाँ पर पानी, इसे साइड रख देंगे। पानी का ऐड करना है आपको इसमें। देखिए इसका आपको एक बैटर लगा के तैयार करना है। आप जब भी इस डोर को लगाओ तो आपको याद रखना है, जिससे आप रोटी बनाते हो आपको ऐसा आटा नहीं लगाना है। यहाँ पर आपको बहुत ही सख्त आटे को लगाकर तैयार करना है। देख सकते हो इस तरह से हाथों से ही आप इसे इस तरह से आटे को गूंद सकते हो। तो देखिए इस बात का खास ध्यान रखना है कि आटा आपका यहाँ पर बिल्कुल टाइट होना चाहिए, जैसा हमें चाहिए ऐसा हो चुका है। अब हम इसे थोड़ा सा और इस तरह से सभी को इकट्ठा कर लेंगे और फिर मैं आपको दिखाती हूँ आटे को लगा के। देखिए यहाँ पर हमारा आटा लग चुका है। अच्छी तरह से इसे सेट करते हुए हम इसे साइड में रख देंगे। यहाँ पर आपको इसे दो से तीन मिनट तक रेस्ट के लिए रख देना है। हमारा आटा कुछ देर बाद बहुत ही अच्छा हो जाएगा। तो देखिए मैं इसे रेस्ट के लिए रख देती हूँ। और हमने यहाँ पर आलू ले लिए, तो जो हमने कद्दूकस किया है उन आलूओं को हमें एक बाउल में यहाँ पर डाल देना है। इस तरह से मैं सभी को डाल दूंगी। इसमें करेंगे मसाले ऐड। तो देखिए मैंने यहाँ पर लिए थे तीन आलू जिन्हें मैंने कद्दूकस कर लिया था। तो देखिए फ्रेंड्स मैं यहाँ पर डाल ली हूँ भुना हुआ जीरा जिसे हमने पाउडर बना लिया है। अब हम यहाँ पे डालेंगे धनिया है जो हमने पीस के रखा था, मोटा मोटा आपको यहाँ पे पीस के लेना है धनिया को। ये कुछ हरी मिर्च जो हमने कट कर ली है। अब हम इसमें ऐड करेंगे यहाँ पर प्याज। एक प्याज मैंने कट करके इसमें डाल दिया है। और देखिए अब हम इसे यहाँ पर लाल मिर्ची ऐड करेंगे तो देखिए हमें लाल मिर्ची यहाँ पर सिर्फ स्वाद अनुसार ही लेनी है, ज़्यादा आप मत लेना। थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर इसमें इस्तेमाल कर लेंगे। और देखिए यहाँ पर मैं सभी को कर दूंगी मिक्स। तो उससे पहले नमक ऐड कर लेंगे। हमने यहाँ पर नमक ऐड कर लिया है। अब हम इसे मिक्स करेंगे। तो फ्रेंड्स आप चाहे तो यहाँ पर जीरे को यहाँ पर अवॉइड भी कर सकते हो। मैंने यहाँ पर जीरा भी डाला है। तो देखिए इससे क्या होगा कि इसकी जो टफिंग है बहुत ही अच्छी बनेगी और इसमें फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। अब यहाँ पर हमने थोड़ा धनिया, हरा धनिया पत्ता ऐड कर लिया है। अब हम इसे कर देंगे मिक्स। और देखिए मिक्स होने के बाद देख सकते हो आप हमारी टफिंग कितनी सुंदर बन गए तैयार हो चुकी है। देख सकते हो बहुत ही टेस्टी है ये टफिंग। तो देखिए फ्रेंड्स आप भी इस तरह से बना सकते हो इसको घर पर। तो देखिए इसके लिए आपका ज़्यादा समय नहीं लगेगा। अब देखिए हमने जो दो चम्मच यहाँ पर सूखा आटा लिया था, हम इसका घोल बना लेंगे। तो देखिए घोल बनाने से पहले हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी पाउडर कलर के लिए, इससे कलर बहुत ही अच्छा आएगा। अब हम इसमें पानी ऐड करते हुए इसे चलाते हुए इसका एक घोल बना लेंगे। यहाँ पर मैं इसमें आहिस्ता आहिस्ता से पानी ऐड करूँगी, एकदम से आपको पानी ऐड नहीं करना है। देखिए यहाँ पर अभी इसमें कुछ पानी और ऐड करना है थोड़ा आपको, और उसके बाद में हम इस घोल को बनाकर तैयार कर कर रख देंगे साइड में। देखिए तो मेरा घोल यहाँ पर बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब हम इसे रख देंगे साइड में, और जो हमने आटा लगाया था उसे देख लेते हैं कैसा हमारा आटा हो चुका है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर बहुत ही सॉफ्ट हो चुका है हमारा आटा। अब हम इसे हाथों से थोड़ा सा यहाँ पर देखिए इस तरह से इसे करते हुए हाथों से सेट, हम इसे यहाँ पर सेट होने से पहले इसे इस तरह से आपको हाथों से मसल लेना है ताकि इसमें जो थोड़ा बहुत लम्स रही हैं वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए। फ्रेंड्स इस तरह से मैंने इसको यहाँ पर देखिए तैयार कर लिया है, इसकी एक लोई बना ली है। तो देखिए इसे इस तरह से आपको चकड़े से और बेलन से बेल लेना है। यहाँ पर हमें इसकी एक रोटी सी बना देनी है। रोटी बनाकर आपको इस तरह से इसे बेलना है। और देखिए इस तरह से बेलते हुए मैं इसकी बहुत ही बड़ी सी एक रोटी बना लूँगी, जिसे हम यहाँ पर बनाकर तैयार करके दिखाएंगे। तो देखिए अब मैं इसे कर लूँगी साइड से कट। आपको इसे कट कर लेना है इस तरह से बनाते हुए। देख सकते हो किस तरह से मैंने इसे बेला है। आप भी अपने घर पर इसी तरह से बना सकते हो। फ्रेंड्स बहुत ही झटपट बन जाता है ये नाश्ता। तो देखिए मैं साइड से इसकी किनारियों को निकाल दूंगी इस तरह से। चारों तरफ से आपको इसे कट कर देना है। देख सकते हो मैंने यहाँ पर इसे चाकू से हटा दिया है।
यहाँ पर देखिए, इस तरफ़ से भी हम हटा देंगे और उसके बाद में हटाने के बाद में जो हमने यहाँ पर टफिंग बनाई थी उसका इस्तेमाल करेंगे। तो उससे पहले आपको यहाँ पर सॉस लेना है। ये मैंने ग्रीन सॉस लिया है, तो आप इसकी जगह चाहे तो टमाटर केचप भी ले सकते हो, जैसा आपको पसंद हो। अगर बच्चों के लिए बना रहे हो तो मैं कहूँगी यहाँ पर कि आप यहाँ पर टमाटर सॉस ही इस्तेमाल करना। तो देखिए अब मैंने ये टफिंग ले ली है। इस टफिंग को हम इस तरह से इस पर लगाते हुए सभी को फैला लेंगे टफिंग को इस तरह से। तो देखिए हमें इस तरह से चम्मच से इसे सेट कर लेना है इसके ऊपर से। तो देखिए हम यहाँ पर सेट कर चुके हैं। अब हम इसे इस तरह से देखिए जो हमारे पास सॉस बचा था उसे भी इस तरह से इस्तेमाल कर लेंगे। तो देखिए उसे भी इसके ऊपर से लगा लेंगे। इससे क्या होगा, बहुत ही अच्छा इसमें एक फ्लेवर आएगा। और देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से आपको ये उठाना है। उठाने के बाद आप देख सकते हो मैं इसे किस तरह से बना रही हूँ। तो आपको भी अपने घर अगर आप बना रहे हो तो इसी तरह से बनाना बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो देखिए इस तरह से ही बनाते हुए मैं इसे फोल्ड कर लूँगी। और फोल्ड करने के बाद देख सकते हो आप, बिल्कुल भी नहीं बिखरा है हमारा यहाँ पर टफिंग। अब देखना हम इसे करेंगे कट। तो कट करने से पहले आपको इसे सेट कर लेना है ताकि इसके काने अच्छी तरह से एक दूसरे से चिपक जाएं। तो देखिए अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे चाकू लेंगे और चाकू से इसे इस तरह से आपको कट कर देना है। कट आपको यहाँ पर बिल्कुल इसे अलग कर देना है इस तरह से। मैं सभी को यहाँ पर कट कर लूँगी। दिखा रही हूँ मैं आपको, कट कर चुकी हूँ। मैं इसमें से आपको एक निकाल कर दिखाऊंगी और बताऊंगी यहाँ पर कि आपको किस तरह से इसे अलग करना है। आपको हल्के हाथों से इस तरह से इसे यहाँ पर अलग कर देना है। और देखिए इस तरह से हम इसे दबाते हुए हल्का हल्का सा पतले पतले से यहाँ पर टुकड़े बना लेंगे। तो देखिए आपको इस तरह से इसे यहाँ पर हल्के हाथों से बना लेना है। देखिए इस तरह से मैं यहाँ पर बना दूंगी इसे। फूल को रख देंगे साइड में। अब मैं आपको दिखाती हूँ, सभी मैं यहाँ पर बनाकर तैयार कर चुकी हूँ। तो देख सकते हो आप, देखिए बहुत ही झटपट से बन जाता है ये नाश्ता। इस नाश्ते को मैंने आपको बिल्कुल भी एडिट करके नहीं दिखाया है। आपको इसे इस तरह से इसके अंदर डालना है, चम्मच से या हाथ से आपको इसे ऑयल में इस तरह से छोड़ देना है। देखिए यहाँ पर ऑयल आपका तेज़ गर्म होना चाहिए जब भी आप इसे बना रहे हो। तो आपको यहाँ पर बहुत ध्यान रखना है कि आपको यहाँ पर ऑयल यहाँ गर्म बहुत होना चाहिए। इसे आपको लो फ्लेम पर नहीं बनाना है, हाई फ्लेम पर ही पकाना है। तो देखिए सभी को मैं इस तरह से यहाँ पर ऑयल में छोड़ दूँगी। और देखिए फ्रेंड्स, एक बात का और ध्यान रखना, आप चाहे तो यहाँ पर इसे देसी घी में भी बनाकर तैयार कर सकते हो, बहुत ही टेस्टी लगती हैं। और फ्रेंड्स देख सकते हो मैं सभी को छोड़ चुकी हूँ यहाँ पर ऑयल में। सभी जो भी मेरे पास है कुछ इनमें से बचा लेंगे जो दूसरी बार हम बनाकर यहाँ पर तैयार करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं सभी को यहाँ पर सेक लूँगी। अब हमें क्या करना है कि इनको पलट देना है। आपको पलटते हुए दोनों तरफ से सेक कर मैं दिखाऊंगी। तो देखिए यहाँ पर आपको ऑयल चाहे तो आप ज़्यादा भी ले सकते हो, मैंने तो यहाँ पर बहुत ही कम ऑयल में बनाकर दिखाया है। तो देखिए मैं इसको इस तरह से पलट लूँगी। हमें इसे दोनों तरफ से सेकना है। तो मैं सभी को एक एक करते हुए यहाँ पर पलट कर दिखा रही हूँ। तो देख सकते हो आप, यहाँ से एक तरफ से हो चुकी है हमारी ये फ्राई। अब हम सभी को इस तरह से यहाँ पलट देंगे और सेक लेंगे इस तरह से। तो देखिए सभी को मैं पलट दूँगी इस तरह से। फ्रेंड्स आप चाहे तो इसे बेसन से भी बना सकते हो, पर आटे से बहुत ही टेस्टी लगता है। देखिए यहाँ पर मैंने सभी को पलट दिया है। एक तरफ से हमारी ये सिक चुकी है, दूसरी तरफ से भी हम इस तरह से ही सेक लेंगे। और देखिए ये हमारे पास बची थी जो एक्स्ट्रा थी, हम इसे भी इसमें दोबारा फ्राई कर देंगे। अब यहाँ पर बनकर तैयार हो चुकी है, हमने दोनों तरफ से सेक लिया। अब हम इसे निकाल देंगे। यहाँ पर मैं एक प्लेट में इसे निकाल कर आपको दिखाऊंगी। तो फ्रेंड्स देखिए, अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना और अपने फैमिली फ्रेंड्सों में शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। चैनल पर अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं सभी को इस तरह से यहाँ पर निकाल लूँगी एक प्लेट में और फिर मैं आपको दिखाऊंगी इन्हें। तो देखिए, देख सकते हो आप कितनी अच्छी तरह से सिक कर तैयार हो चुकी है। अब यहाँ पर हमने लिया है ये खट्टी चटनी, जिसे हमने हरी मिर्च से बनाया था। तो देखिए फ्रेंड्स, इसके साथ आप इसे खा सकते हो, बहुत ही टेस्टी लगेगा। और मैं आपको यहाँ पर तोड़ के दिखा रही हूँ इसे। अंदर से भी देख सकते हो आप इसकी टफिंग कितना यहाँ पर बिल्कुल अलग लग रही है, देख सकते हो बहुत ही शानदार, बहुत ही टेस्टी लग रही है। देखिए फ्रेंड्स, अपने घर ज़रूर बनाना, सिर्फ एक कप आटे से और दो आलूओं से बनकर तैयार हो जाती है ये रेसिपी। आपका ज़्यादा समय नहीं लगेगा। राधे राधे राधे।